हम सोचते रहते हैं कि एनिमल्स की हमें देखभाल करनी पड़ती है, हमें उनकी केयर करनी पड़ती है तभी वो सर्वाइव करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एनिमल्स भी हम लोगों की केयर करते हैं और अपने पे आ जाए तो जान भी बचाते हैं। यहाँ एक ऐसे ही एलिफेंट कारी की स्टोरी दी गई है, जिसमें कि कारी जो कि एक छोटा एलिफेंट है, जस्ट फाइव मंथ्स ओल्ड, वो कैसे एक ड्रॉनिंग डूबते हुए लड़के को बचाता है। चलिए शुरू करते हैं आज की video. Question number one, question number one, the enclosure in which Kari lived had a thatched roof. वो जगह, वो बेड़ा या बाड़ा जिस जगह कारी रहता था वो थी एक छप्पर वाली छत। That lay on thick tree stumps, जो कि एक ट्री के मोटे मोटे ट्री के स्टंप के ऊपर था, यानी कि जो छप्पर था ऊपर था। स्टंप क्या होता है? जैसे ये ट्री होता है ऐसे करके आप जानते हैं, तो ये कहलाता है ट्रंक। इसमें से क्या करते हैं कि ऊपर का ये ट्री सब काट देते हैं और जो ये नीचे का ये वाला हिस्सा बचता है ये स्टंप कहलाता है। तो स्टंप के ऊपर था उसका thatched roof. Examine the illustration of Kari's pavilion on page eight. Page eight पर कारी के पवेलियन यानी कि जहाँ वो रहता था उसका एक्सप्लेनेशन दिया है। Say why it was built that way, बताइए वो ऐसे क्यों बनाया गया था। Kari's pavilion was built under a thatched roof having its support on a thick tree trunk. Kari का पवेलियन एक छप्पर वाली छत के नीचे बना था जिसमें कि एक मोटे से ट्री का ट्रंक का सपोर्ट था। The support was necessary, support जरूरी था, नेसेसरी का मतलब जरूरी होता है। To save the roof from falling down, छत को नीचे गिरने से रोकने के लिए। When he moved about, जब कारी इधर उधर को हिलता था, and bumped against the bamboo poles, और जो बैम्बू पोल्स है उन पे टकराता था। Did Kari enjoy his morning bath on the river? क्या कारी को नदी में अपने मॉर्निंग बाथ में मजा आता था? Give a reason for your answer. Yes, Kari love to be taken to the river for his bath. Kari को नहाने के लिए नदी पे जाना बहुत अच्छा लगता था। He lay down on the sand bank, वो रेत रेतीले किनारे पर लेट जाता। The narrator rubbed his body with clean sand, और साफ सुथरे सैंड से नरेटर उसकी बॉडी को रगड़ता। नरेटर होता है जो कहानी सुनाने वाला है। Then he wash his body with water, फिर उसकी बॉडी को वाटर से वॉश करता। He used to make sound joyfully, और उस समय कारी बड़ी खुशी के भरी हुई आवाज़ें किया करता था।
Finding good twigs for Kari took a long time. छोटी छोटी अच्छी टहनियाँ ढूँढने, कारी के लिए टहनियाँ ढूँढने में बहुत टाइम लगता था। वाई क्यों? The narrator had to work hard to gather. Gather का मतलब होता है कलेक्ट, इकट्ठे करना। Soft new twigs for Kari. Kari के लिए मुलायम नई छोटी छोटी टहनियाँ ढूँढने में, इकट्ठे करने में नैरेटर को बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। He had to climb all kinds of trees. सभी प्रकार के पेड़ों पर चढ़ना पड़ता। If the twigs were deformed, अगर टहनियाँ टेढ़ी मेढ़ी होती, Kari refuse to eat them, तो कारी उन्हें खाने से मना कर देता था। Why did Kari push his friend into the stream? Kari ने अपने दोस्त यानी कि जो नैरेटर है उसको स्ट्रीम में, नदी में क्यों उधर की तरफ पुश किया, ढकेला? कारी पुश्ड हिज फ्रेंड यानी कि नैरेटर को ढकेला into the stream because a boy was drowning in the water, क्योंकि एक लड़का पानी में डूब रहा था। ड्रॉनिंग का मतलब है डूबना। Kari himself could not save, Kari उसे खुद तो नहीं बचा सका। And carry the boy to the shore, और लड़के को तट पे नहीं ला सका, नदी के किनारे नहीं ला सका। Kari was like a baby, Kari baby की तरह से था। What are the main points of comparison? Comparison कैसे करेंगे आप? Kari was like a human baby, Kari भी ह्यूमन बेबी की तरह था। He had to be taught a few lessons to become good, अच्छा बनाने के लिए उसे भी कुछ बातें सिखानी होती थी। लाइक ए बेबी, बेबी की तरह he too played some mischief, mischief माने शैतानी, वो भी कुछ शैतानियाँ करता था। He used to steal away the fruit from the dining table, और वो डाइनिंग टेबल से फल चुरा लिया करता था। Kari helped himself to all the bananas in the house without anyone noticing it. Kari ने सारे बनाना अपने लिए ले लिए घर में किसी के नोटिस में आए बिना। How did he do it? कैसे किया उसने ये? Kari was a mischievous but intelligent creature. Kari एक शैतान लेकिन बुद्धिमान क्रिएचर था। He started taking away the bananas kept on the dining table. उसने डाइनिंग टेबल पर रखे हुए बनाना को लेना शुरू किया। He used his black long trunk to steal fruits. अपनी वो काली लंबी सी सूंड को, देखो ट्रंक के दो मीनिंग है यहाँ पर। ट्रंक का मतलब पेड़ का तना भी होता है, मैंने जो पिक्चर बना के दिखाया था, और ट्रंक सेम स्पेलिंग है, इसका मतलब सूंड भी होता है। वो अपनी ब्लैक लॉन्ग ट्रंक को फ्रूट चुराने के लिए यूज करता था थ्रू द विंडो, विंडो में से चुराता था। Kari learn the command to sit and to walk. Kari ने बैठने की और चलने की कमांड सीखी। What were the instruction for each command? Her command की क्या इंस्ट्रक्शन थी? Kari learn the command to sit down और stand up and walk fast और स्लो। कारी ने सारी कमांड सीखी, नीचे बैठने की, खड़े होने की, तेज चलने की, स्लो चलने की। The word धत was the command to sit down. धत ये कमांड बैठने की थी। The word Mali was the command to walk. और माली जो कमांड थी वो चलने के लिए थी कि अब उसे चलना है। What is the master call? Master call क्या थी? Why is it the most important signal for an elephant to learn? किसी भी एलिफेंट के लिए सीखने के वास्ते ये सबसे इंपॉर्टेंट सिग्नल क्यों है? The master call was a strange kind of hissing like a snake and howling like a tiger. Master call एक अजीब सी आवाज़ थी जो सांप की तरह से हिश ये आवाज़ थी और टाइगर की तरह से हॉलिंग गुर्राने वाली आवाज़ थी। It sounded, ऐसा लगता था, like a fight between a snake and a tiger, जैसे स्नेक और टाइगर के बीच में लड़ाई हो रही है। The sound had to be made in the elephant's ear. ये आवाज़ एलिफेंट के कान में करनी होती थी। It was a necessary signal for Kari to uproot to uproot trees. ये एक सिग्नल था, आवश्यक सिग्नल था कारी के लिए कि वो पेड़ों को उखाड़ डाले and make a passage through the dense forest for the house, और घने जंगल में से घर के लिए रास्ता बनाए। अब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। How old were Kari and the narrator? Kari the elephant was five months old, वो केवल फाइव मंथ का था। When he was given to the narrator, जब वो नैरेटर को मिला था। The narrator was nine years old और नैरेटर केवल नाइन ईयर का था। What did Kari eat and how much? Kari क्या खाता था और कितना खाता था? कारी एट ट्विग्स, कारी टहनियाँ खाता था। He did not eat much, वो ज़्यादा नहीं खाता था। Still he needed forty pounds of it daily, वो उसे डेली फोर्टी पाउंड चाहिए थी। एक पाउंड में फोर हंड्रेड ग्राम होते हैं, आप खुद निकाल सकते हैं कितने किलो। ही च्यूड द ट्विग्स, वह टहनियों को खाता एंड प्लेड विद देम, और उनके साथ खेलता था। What did the narrator do with the hatchet? Hatchet का मतलब होता है एक्स, यानी कि कुल्हाड़ी। नैरेटर कुल्हाड़ी से क्या करता था? The narrator had to bring some luscious twigs for Kari's dinner. Narrator को कारी के डिनर के लिए कुछ लशियस का मतलब होता है बहुत ही टेस्टी टहनियाँ लानी होती थी। Used to cut down the twigs with a sharp hatchet. वो तेज कुल्हाड़ी से ट्विग्स को, टहनियों को काटा करता था। Why did the narrator climb the trees? Narrator trees पर क्यों चढ़ता था? The narrator had to get twigs for Kari. Narrator को कारी के लिए टहनियाँ लानी होती थी। The most tender and delicate twigs were found on the trees.
टेंडर और डेलिकेट के लिए लेसन में वर्ड आया, अभी मैंने बताया लशस, बहुत ही नाजुक और आ, मतलब सॉफ्ट टहनियाँ वो ट्री से लाता था। So he used to climb the tree, इसीलिए उसे पेड़ पर चढ़ना पड़ता था। Why was it necessary to train Kari to be good? Kari को अच्छा बनने के लिए ट्रेन करने की जरूरत क्यों थी? Kari was like a naughty boy. Kari एक शैतान लड़के की तरह से था। He took pleasure in making mischief. शैतानी करने में उसे बड़ी खुशी मिलती थी। देयरफॉर इसलिए he had to be trained to be good. अच्छा बनने के लिए उसे ट्रेनिंग की जरूरत थी। Who were wrongly blamed for the theft of the bananas? Banana की चोरी के लिए किस किस पे आरोप लगाया गया गलती से? The banana were stolen again and again. Banana की बार बार चोरी हो रही थी। अगेन एंड अगेन का मतलब होता है बार बार। First of all the narrator's family blame the servant. पहले किस पे आरोप लगाया? जो सर्वेंट थे। For eating all the fruit, के सारे फ्रूट्स उन्होंने ईट कर लिए हैं। The next time the narrator himself was blamed for the theft. Theft का मतलब चोरी। और नेक्स्ट टाइम नैरेटर पर ही चोरी का आरोप लगा। Both the narrator and the servants were wrongly blamed. Narrator और सर्वेंट दोनों पे गलती से आरोप लगाए गए थे। Kari used to steal the bananas every time. हर बार कारी ही बनाना चुराया करता था। What did the narrator do when he found Kari stealing the bananas? Narrator ने क्या किया जब उसने कारी को बनाना चुराते हुए देखा? नैरेटर ने क्या किया? The narrator found Kari stealing the bananas. Narrator ने कारी को बनाना चुराते हुए देख लिया। He pulled out Kari from the pavilion by the ear. ने कान पकड़ के कारी को पवेलियन से बाहर निकाला। He showed Kari to his parents. उसने कारी को अपने पेरेंट्स को दिखाया। He also scolded the elephant. Scolded का मतलब होता है डांट लगाना। उसने एलिफेंट को डांट भी लगाई। अब long answer type questions. Give a character sketch of Kari. Kari का कैरेक्टर स्केच बताइए। Kari the elephant lived in a pavilion under a thatched roof. Kari elephant छप्पर वाली छत के नीचे एक पवेलियन में रहता था। Once he saved the life of a drowning boy with the narrator's help. एक बार उसने नैरेटर की हेल्प से डूबते हुए लड़के की जिंदगी बचाई। He was fond of eating luscious twigs. उसे बड़ी नाजुक और कोमल टहनियाँ खाने का बड़ा शौक था। He enjoyed rolling in the sand. उसे सैंड में लेट लुढ़कने का and bathing in the river और रिवर में नहाने का भी शौक था। He was a sensible elephant. वो एक बहुत ही भावुक एलिफेंट था। He made a call to the narrator. ने नैरेटर को बुलाया। When he saw a boy drowning in the river. जब उसने रिवर में लड़के को डूबते हुए देखा। He helped the narrator fully.
In bringing out the drowning child, डूबते हुए बच्चे को बाहर लाने में उसने नैरेटर की पूरी हेल्प करी। He was a naughty elephant, वो शैतान एलिफेंट था। He took pleasure in making mischief, उसे शैतानियाँ करने में बड़ा मजा आता था। He had a great love for ripe bananas, उसे पके हुए बनाना बहुत अच्छे लगते थे। राइप का मतलब पके हुए। He used to steal the bananas, वो बनाना चुराया भी करता था। Soon he was found out stealing the bananas, जल्दी ही उसके बनाना चुराने की बात पता चल गई। When the narrator scolded him, जब नैरेटर ने उसे डांटा, his ego was hurt, तो उसका आत्मसम्मान आहत हुआ। हर्ट का मतलब आहत होना। He never stole anything in future, उसने फिर फ्यूचर में कभी कोई चोरी नहीं करी। He was willing to be punished for his wrong, अपनी गलती के लिए उसे दंड पाना यानी कि पनिशमेंट पाना अच्छा लगा, उसने उसके लिए विलिंग था वो। He was a slow but good learner, वो एक धीमे से सीखने वाला लेकिन अच्छा लर्नर था, लाइक ए चाइल्ड, जैसे कि बच्चे होते हैं। Give the character sketch of the narrator, narrator का स्केच बताइए कि उसका कैरेक्टर कैसा था। The narrator was a boy of 9 years, narrator 9 years का बॉय था। When the 5 months old Kari was given to him, जब 5 मंथ के, अ, कारी को उसे दिया गया। They grew together, वो साथ साथ बड़े हुए। He was not a good swimmer, वो एक अच्छा स्विमर नहीं था। However he saved the life of a drowning boy with the help of the elephant, लेकिन फिर भी उसने एलिफेंट की हेल्प से डूबते हुए लड़के को बचा लिया। He grew friendly with the elephant, वो एलिफेंट से दोस्ती करने लगा। He climbed up the trees to get luscious twigs for Kari, Kari के लिए बड़ी नाजुक कोमल टहनियाँ लाने के लिए वो पेड़ों पर चढ़ता। He took Kari to the river, वो कारी को रिवर पर लेकर जाता। And rubbed him with clean sand, और साफ सुथरे सैंड से उसे रगड़ता। He cut the twigs with a sharp hatchet, hatchet axe, वो एक तेज कुल्हाड़ी से टहनियों को काटता। He always heeded to the elephant's call, heeded मतलब ध्यान देना, वो एलिफेंट की पुकार पर हमेशा ध्यान देता। He was a boy of ego, वो आत्मसम्मान वाला लड़का था। He got angry with his parents, वो अपने पेरेंट्स से गुस्सा हो गया। When they blamed him for the theft of the bananas, जब उन्होंने उस पर बनाना की चोरी करने का आरोप लगाया। He was a good observer, वो हर चीज़ को बड़े ध्यान से देखता था। सून ही डिस्कवर्ड, तुरंत ही उसे पता चल गया that Kari was the thief, कि चोर कारी है। He pulled Kari by the ear, उसने कान से कारी को खींचा। And scolded him in harsh language, और कठोर लैंग्वेज में उसे डांट लगाई। He learn how to make the elephant sit down, उसने ये भी सीखा एलिफेंट को कैसे नीचे बैठाएँ, उसे वॉक करवाएँ, गो फास्ट और गो फास्ट और स्लो, और तेज चलाएँ या फिर तेज और स्लो चलाएँ, बाय सेइंग धत और मालिक कहकर।
तो इस प्रकार से आपने ये वीडियो देखी, आपको लेसन समझ में आ गया होगा। Thank you for watching the day. अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। Have a nice day and have good luck.